आपको पता होगा कि हिंदू धर्म में व्रत या फिर उपवास भगवान को प्रसन्न करने के लिए रखा जाता है और हिंदू धर्म में बहुत सारे लोग नियमित रूप से व्रत रखते हैं, लेकिन कई बार गलती से या फिर भूल से व्रत भंग हो जाता है या फिर टूट जाता है। ऐसे में बहुत सारे लोगों को ये कन्फ्यूजन रहता है, ये डाउट रहता है कि अब हमें क्या करना चाहिए, क्या हमें व्रत रखना चाहिए या फिर नहीं रखना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इसी बारे में बताने वाला हूँ। आपने देखा होगा कि सामान्य तौर पर दो प्रकार के व्रत रखे जाते हैं। पहला तो उस तरीके का व्रत होता है जो लोग एक सप्ताह में कम से कम एक दिन का व्रत तो रखते ही हैं। जैसे आपने देखा होगा कुछ लोग मंगलवार का व्रत रखते हैं, कुछ लोग सोमवार का व्रत रखते हैं, कुछ शनिवार का व्रत रखते हैं। आपने देखा होगा ये व्रत हफ्ते में एक दिन तो रखे ही जाते हैं, चाहे वो कोई सा भी दिन हो। और दूसरे तरीके के व्रत वो होते हैं जैसे आपने देखा होगा कि महाशिवरात्रि का व्रत, करवा चौथ का व्रत या फिर नवरात्रि का व्रत, जो साल में एक बार आते हैं और किसी विशेष भगवान के निमित्त ये व्रत रखे जाते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि इन दोनों प्रकार के व्रतों के खंडित होने पर, टूट जाने पर या फिर आपने बीच में कहीं अनाज खा लिया है गलती से, अगर आप ऐसा कर देते हैं गलती से, तो इन दोनों प्रकार के जो व्रत हैं इनका जो प्रायश्चित है वो अलग अलग है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अगर आपने सप्ताह में एक दिन वाला व्रत रखा है, जैसे मान लीजिए आपने सोमवार का व्रत रखा है, हर हफ्ते आप सोमवार का व्रत रखते आ रहे हैं और एक दिन आपने गलती से कुछ खा लिया और जैसे ही आपको पता चला कि आपने अन्न खा लिया है गलती से, तो आप तुरंत उसी समय हाथ जोड़कर भगवान से माफ़ी मांग लीजिए। जैसे मान लो आप शनिवार का व्रत रखते हैं तो शनिदेव से आप माफ़ी मांग लीजिए, और अगर आप मंगलवार का व्रत रखते हैं तो हनुमान जी से आप माफ़ी मांग सकते हैं। माफ़ी मांगने के बाद आप हफ्ते में जो व्रत रखते हैं इनको आप कंटिन्यू रख सकते हैं, इनको आप पूरे दिन भर रख सकते हैं। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि हमने थोड़ा कुछ खा लिया है तो अब हम पूरा खाना खा ही लेते हैं, उसके बाद वो पूरा खाना ही खा लेते हैं, तो ऐसा आप बिल्कुल भी ना करें। आप सीधे तौर पर भगवान से माफ़ी मांग कर आप अपने व्रत को रख सकते हैं। लेकिन अगर आपका दूसरे तरीके का कोई व्रत खंडित हुआ है, जैसे महाशिवरात्रि का व्रत, करवा चौथ का व्रत या फिर नवरात्रि का व्रत, जो कि साल में एक बार आता है, अगर आपके इस प्रकार के व्रत खंडित हो गए हैं तो आपको क्या करना चाहिए अब मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि व्रत भंग होने पर आपने जिस भगवान का व्रत रखा है उनकी उपासना करते हुए सबसे पहले आपको माफ़ी मांगनी चाहिए। जैसे कि मान लीजिए आपने महाशिवरात्रि का व्रत रखा और व्रत के दौरान आपने कुछ खा लिया, तो आपको पता है जैसे महाशिवरात्रि का व्रत भगवान शिव जी के निमित्त रखा जाता है, तो आप सबसे पहले भगवान शिव से माफ़ी मांगिए। माफ़ी मांगने के बाद जिस भगवान का आपने व्रत रखा था उन्हीं की एक मूर्ति बना लें या फिर मूर्ति लें और उसे मूर्ति को दूध, दही, शक्कर और शहद मिलाकर पंचामृत स्नान करवाएं। उसके बाद आप अपने व्रत को रख सकते हैं। लेकिन व्रत के दोष से बचने के लिए आपको एक हवन भी करा लेना चाहिए। हवन ऐसा नहीं है कि आपने आज ही व्रत आपका टूटा है तो आप आज ही हवन कराएं। जब भी आपको समय हो आप हवन करा सकते हैं, जिससे आपको व्रत टूटने का दोष नहीं लगेगा। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको गलती से व्रत टूटने पर आप क्या कर सकते हैं, आपको क्या करना चाहिए, इस बारे में मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, जानकारी अच्छी लगी, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ।